इस सृष्टि में वैश्विक विचारधारा का एक ऐसा स्रोत है कि हमारी विचारधारा को नेगेटिव या तो पॉजिटिव स्थिति में लाना है तो वो हमारे ही हाथ में होता है। यदि हमारे अंदर उठने वाली विचारधारा के प्रति हम खुद ही जागरूक नहीं रहेंगे तो ये उठने वाली विचारधारा हमको कहीं भी बेकार में दौड़ा सकती है। हमारा वर्तमान का कर्म भी बिगाड़ सकती है, हमारी आंतरिक भावनाएं भी बिगाड़ सकती है, हमको ही हमारी विचारधारा सुखी या तो दुखी कर सकती है। हमारा मन बेचैनी में चला जाता है, हमारे अंदर एक भ्रमित माया जाल भी पैदा कर सकती है। जो माया जाल में कुछ भी सच्चाई नहीं होती, ऐसा भ्रम पैदा कर देता है। जो भी हमारे मन में विचारधारा उठती है, वो विचारधारा के प्रति हम सजाग रहेंगे तो हमारी विचारधारा पॉजिटिव में भी परिवर्तन हो सकती है। हमारे मन की विचारधारा अगर नेगेटिव हो रही है तो उनको पॉजिटिव में परिवर्तन करने के लिए हम सजाग रहेंगे तो उनका रिजल्ट सकारात्मक ही होगा। अगर हम सजाग नहीं रहेंगे तो उनका रिजल्ट नकारात्मक पैदा होगा। यही हमारा सुख दुख का कारण बनता है। हमारी विचारधारा को हमको ही सकारात्मक बदलना होगा, तब हमारा जीवन सुगंधिमय बन जाएगा। हमारी नेगेटिव विचारधारा को वनवास देकर सकारात्मक में बदलने के लिए वारंवार आंतरिक संवाद हमको करना पड़ेगा। मन, बुद्धि और आत्मा की ये तीनों की आंतरिक मीटिंग करके संवाद करने से हमारी विचारधारा को हम ही परिवर्तन करके हमारा जीवन की सोच हम ही बदल सकते हैं। तब हमारा जीवन सुगंधिमय बन जाएगा, जीवन सार्थक बन जाएगा, एक दृष्टांत रूप बन जाएगा, हमारा जीवन ऐसा संपूर्ण सार्थक बन जाएगा। लेकिन इसके लिए हमारी विचारधारा को ही हमको सोच लगाना पड़ेगा कि नेगेटिव हम विचारधारा रखते हैं या तो पॉजिटिव रखते हैं।